Hello guys, this is Navneet Mahant. आज हम डिस्कस करने वाले हैं ऑर्डर Lepidoptera के बारे में। ऑर्डर Lepidoptera कृषि के क्षेत्र में अत्यधिक महत्व रखने वाला ऑर्डर होता है। इस ऑर्डर के अंतर्गत आने वाले कीट हैं बटरफ्लाइज अर्थात तितलियाँ तथा मोथ अर्थात शलभ। गाइस, लेपिडोज जो शब्द है ये ग्रीक भाषा के शब्द, Lepidoptera जो शब्द है ग्रीक भाषा के शब्द लेपिडो से लिया गया है। लेपिडो का अर्थ होता है स्केल्स। ऑर्डर Lepidoptera के जो सदस्य होते हैं वयस्क होने पर इनका पूरा शरीर तथा पंख स्केल्स से ढका हुआ होता है। ऑर्डर Lepidoptera जो है कोलियोप्टेरा के बाद सबसे बड़ा ऑर्डर कहलाता है, क्योंकि आ, हम कह सकते हैं कि सेकंड लार्जेस्ट ऑर्डर जो है वो है ऑर्डर Lepidoptera. गाइस, कृषि के क्षेत्र में सबसे अधिक जो नुकसान पहुंचाने वाला ऑर्डर है वो भी ऑर्डर Lepidoptera है, परंतु कृषि के क्षेत्र में ये सिर्फ अपने लार्वल स्टेज में ही हानि पहुंचाते हैं। वयस्क होने पर ये किसी प्रकार के किसी उपज को हानि नहीं पहुंचा पाते, क्योंकि इनका मुखांग जो होता है वो साइफनाकार होता है अर्थात सुंडाकार होता है। गाइस, इनका सिर अधोन्मुखी प्रकार का होता है तथा इनका जो एंटीनी होता है तितलियों में गदाकार एंटीनी होता है तथा शलभ में कंघाकार, द्विकंघाकार या फिर धागाकार हो सकता है। गाइस, ऑर्डर Lepidoptera के सदस्यों का पंख काफ़ी बड़ा तथा तिकोने शेप में, ट्रायंगुलर शेप में होता है और इनका जो पूरा पंख है स्केल से पूरी तरह से ढका हुआ होता है। गाइस, इस ऑर्डर के अंतर्गत आने वाले जो कीट हैं शलभ तथा तितलियां, इनमें कुछ खास अंतर पाए जाते हैं जो कुछ इस प्रकार से हैं कि जो शलभ होते हैं उनकी संख्या तितलियों की अपेक्षा अधिक है। इस ऑर्डर में तितलियों की संख्या लगभग 6 से 11 प्रतिशत है, जबकि शलभों की संख्या 90 प्रतिशत तक है। वहीं जो शलभ होते हैं ये रात्रिचर होते हैं, रात को निकलते हैं, जबकि तितलियां दिनचर होते हैं। गाइस, जो शलभ होते हैं अपने अंडे बैच में देते हैं, झुंड में देते हैं, एक साथ ग्रुप में अंडे देते हैं, जबकि तितलियां अलग-अलग अंडे देते हैं। इसी प्रकार से जो तितलियां होते हैं उनकी एंटीनी गदाकार होती है, जबकि शलभ की जो एंटीनी होती है ये कंघाकार, द्विकंघाकार या फिर झाड़ीनुमा हो सकता है। गाइस, जो शलभ होते हैं सेक्सुअल अट्रैक्शन के लिए फेरोमोन्स का यूज़ करते हैं, जबकि तितलियां जो है फेरोमोन्स के साथ साथ में देखकर भी एक दूसरे के प्रति आकर्षित होते हैं। गाइस, इसी तरह से और भी कुछ अंतर हैं, जैसे कि आ, जो शलभ होते हैं, इनका जो शलभ होते हैं, इनका जो प्यूपल स्टेज का जो कोकून होता है वो सिल्क रेशा या फिर उनके हेयर से बनते हैं, जबकि तितलियों के जो कोकून होते हैं वो उनके लास्ट इंस्टार के स्किन से बनते हैं। इसी प्रकार से लास्ट और जो मुख्य अंतर है, जो कहना चाहिए मुख्य अंतर है शलभ और तितलियों में, वो ये है कि शलभ जब रेस्टिंग स्टेज में होते हैं, जब बैठे हुए होते हैं तो उनके पंख शरीर को ढके हुए नीचे की तरफ झुके हुए होते हैं, जबकि तितलियों के पंख ऊपर की तरफ लंबवत उठे हुए होते हैं। इसी प्रकार से जो शलभ के जो रंग होते हैं, मोथ के जो कलर होते हैं वो सफ़ेद से लेके भूरे रंग के हो सकते हैं, इनका कलर डल होता है, जबकि जो तितलियां होते हैं उनके कलर बहुत ही चमकदार होते हैं, जैसे कि लाल, पीला, नीला, काला या फिर कई कलर के हो सकते हैं। गाइस हम बात करते हैं ऑर्डर Lepidoptera के अंतर्गत आने वाले कुछ फैमिलीज़ की, आ, जिसमें से पहला फैमिली है गैल्सिडी। गाइस गैल्सिडी फैमिली के जो सदस्य होते हैं इनकी खास पहचान होती है कि इनके पंख के निचले हिस्से पे, मार्जिनल हिस्से पे आ, बाल के समान, रोम के समान स्ट्रक्चर पाए जाते हैं, फ्रिंग्ड स्ट्रक्चर पाए जाते हैं, जो कि इनकी विशेष पहचान होती है। ये जो है मध्यम, इस छोटे से लेके मध्यम आकार के शलभ हो सकते हैं और इनका जो आ, आ, अगला जोड़ी पंख होता है पिछली जोड़ी पंख के अपेक्षा काफ़ी संकरा होता है। इसका उदाहरण है cotton pink boll worm. Guys अगला फैमिली है फैमिली नॉक्ट्यूडी। इस फैमिली के अंतर्गत आने वाले सदस्य भी मध्यम से लेके बड़े आकार के हो सकते हैं। गाइस नॉक्ट्यूडी फैमिली के जो सदस्य होते हैं ये मुख्यतः रात्रिचर होते हैं। ये रात के समय ही निकलते हैं तथा ये लाइट के प्रति आकर्षित होते हैं। इनमें जो मैक्सिलरी पल्प होता है वो नहीं होता। इनका जो अगला जोड़ी पंख, इनका जो अगला जोड़ी पंख होता है वो भी काफ़ी सकरा होता है पिछली जोड़ी पंख की अपेक्षा, और पिछली जोड़ी पंख जो होती है काफ़ी चौड़ी होती है। इनका एंटीनी जो है वो धागाकार होता है और इनका आ, इनके जो मादा की एंटीनी धागाकार होती है, जबकि इनके नर की एंटीनी कंघाकार होता है। गाइस, इस आ, फैमिली के जो एग्जाम्पल हैं वो है ग्राम कैटरपिलर या फिर आ, ग्राम पोर्ट बोरर कह सकते हैं उसी को, हेलिकोर्पा आर्मीजेरा या फिर उसी को अमेरिकन कॉटन बॉलवॉर्म के नाम से भी जाना जाता है, या फिर कॉर्न कॉब बोरर के नाम से भी जाना जाता है। गाइस, नेक्स्ट फैमिली है family Bombycidae. Guys, order Lepidoptera के अंतर्गत आने वाले कुछ ही फैमिली हैं जो कि लाभदायक कीट की श्रेणी में आते हैं, जिनमें से आ, ये एक फैमिली है जिसके अंतर्गत आने वाले कीट लाभदायक कीट की श्रेणी में आते हैं। गाइस, बॉम्बिसिडी फैमिली के अंतर्गत आने वाले कीट हैं सिल्क वॉर्म, जिससे कि हमें सिल्क प्राप्त होता है। फैमिली बॉम्बिसिडी के अंतर्गत आने वाले कीट मध्यम से लेके बड़े आकार के हो सकते हैं। ये आ, हल्के पीले से लेकर सफ़ेद रंग के हो सकते हैं। इनका जो एंटीनी होता है, श्रृंगिकाएँ होती है, वह कंघाकार या द्विकंघाकार दोनों ही हो सकते हैं। गाइस, फैमिली बॉम्बिसिडी के अंतर्गत आने वाले सदस्यों के जो एडल्ट होते हैं ये भोजन नहीं करते तथा बहुत ही कम उड़ते हैं। अगर उड़ते भी हैं तो ज़्यादा अधिक दूर तक नहीं उड़ सकते। एडल्ट होने के पश्चात ये कुछ ही दिनों तक जिंदा होते हैं, जो मेटिंग करके अंडे देने के पश्चात मर जाते हैं। गाइस, इनका लाइफ साइकिल जो होता है, फैमिली बॉम्बिसिडी के अंतर्गत आने वाले कीटों का जो लाइफ साइकिल होता है ये लगभग साठ दिनों का होता है। और इनके एट्थ एब्डोमिनल सेगमेंट पे एक एनल हॉर्न होता है, अर्थात एट्थ एब्डोमेन के जो अंतिम आठवां जो खंड होता है उसके ऊपरी हिस्से पे सींग के समान संरचना पाई जाती है। इसका उदाहरण है Bombyx mori silk worm. Guys, अगला फैमिली है फैमिली आर्कटीडी, जिसके अंतर्गत आने वाले इंसेक्ट है टाइगर मोथ या फिर ब्लैक हैरी कैटरपिलर या रेड हैरी कैटरपिलर या फिर सनहैम्प हैरी कैटरपिलर एटसेट्रा। गाइस, इस फैमिली के अंतर्गत आने वाले कीटों के जो वयस्क होते हैं उनके पंखों पर लाल या अन्य किसी चटकदार रंग के धब्बे पाए जाते हैं। इनके जो लार्वी होते हैं उनमें बहुत ही घना रोम के समान स्ट्रक्चर पाया जाता है। इनका इनके जो लार्वी होते हैं उनका शरीर बालों से पूरी तरह से ढके हुए होते हैं, जैसे कि बिहार हेरी कैटरपिलर या फिर रेड हेरी कैटरपिलर, जिसे हम कंबल कीड़ा के नाम से जानते हैं।
Guys next family is family Pieridae. Family Pieridae के अंतर्गत आने वाले जो कीट होते हैं वो मध्यम से मध्यम आकार के तितलियाँ होते हैं, बटरफ्लाइज होते हैं। गाइस अक्सर जो पायरिडी फैमिली के सदस्य होते हैं ये घास में आ, अपना जीवन यापन करते हैं, घास खाते हैं। इनके जो लार्वी होते हैं वो इनका जो रंग होता है हल्का पीला या संतरा रंग का या फिर सफ़ेद रंग के हो सकते हैं, जिसके ऊपर कभी-कभी काले रंग के या फिर कत्थे रंग के धब धब्बे दिखाई देते हैं। गाइस इस फैमिली के एग्जाम्पल हैं वाइट बटरफ्लाई, जो कि एक प्रकार से आ, घास में ही अपना जीवन यापन करने वाले कीट होते हैं, या फिर हम कह सकते हैं वीड किलर होते हैं। गाइस अगला फैमिली है family Sphingidae. Guys family Sphingidae के अंतर्गत आने वाले सदस्यों के जो अग्रजोड़ी पंख होते हैं ये काफ़ी सकरे तथा काफ़ी लंबे होते हैं। ये बड़े आकार के शलभ होते हैं। गाइस इनका एक विशेष पहचान होता है फैमिली स्फिंगिडी का कि इनके लार्वल स्टेज में इनके लार्वी के एट्थ एब्डोमिनल सेगमेंट पे हॉर्न या स्पाइन लाइक स्ट्रक्चर पाया जाता है। हॉर्न के समान, सींग के समान एक स्ट्रक्चर पाया जाता है, जिसका एग्जाम्पल है तिल हॉक मोथ। गाइस इनका शरीर काफ़ी बड़ा, काफ़ी हेवी होता है, इस कारण ये कीट अधिक नहीं चल पाते, लार्वल स्टेज में चल नहीं पाते और एडल्ट होने के पश्चात भी हेवी बॉडी के होने के कारण अधिक नहीं उड़ पाते। गाइस नेक्स्ट और नेक्स्ट फैमिली है फैमिली सेटर्निडी। फैमिली सेटर्निडी के अंतर्गत आने वाले इंसेक्ट है giant silk moth. Guys family Saturniidae के अंतर्गत आने वाले जो सदस्य होते हैं ये काफ़ी बड़े से आकार के होते हैं, इनका आकार काफ़ी बड़ा होता है और इनके पंखों के ऊपर चटकदार लाल अथवा काले रंग के धब्बे होते हैं, जो इनकी विशेष पहचान होती है। गाइस इनके जो लार्वा होते हैं वो कई प्रकार के पौधों तथा झाड़ियों पे या फिर कई प्रकार के हर्ब्स पे फीड करते हैं। आ, इस फैमिली के जो सदस्य हैं उसका उदाहरण हम ले सकते हैं लूना मोथ।
लूना मोथ गाइस अक्सर देखने को नहीं मिलता, लेकिन इस फैमिली के अंतर्गत आने वाले सदस्य जो लूना मोथ हैं ये कभी-कभी हमें जंगलों में देखने को मिल जाते हैं। नेक्स्ट फैमिली है family Papilionidae. Guys family Papilionidae बहुत तितलियों का एक बहुत ही कॉमन फैमिली है जो हमें कहीं भी देखने को मिल जाते हैं तथा इनका कृषि के क्षेत्र में बहुत ही विशेष महत्व होता है। फैमिली पेपिलिनो पेपिलियोनिडी के अंतर्गत आने वाले जो सदस्य होते हैं, जो पेपिलियोनिडी फैमिली के जो सदस्य होते हैं, इनका रंग अक्सर आ, काले रंग के होते हैं, अक्सर काले रंग के होते हैं। इनकी जो पिछली जोड़ी पंख होती है उसकी एपिकल एंगल पे आ, लंबे, उसका जो एपिकल एंगल होता है वो लंबा टेल के समान स्ट्रक्चर बनाता है, जिस कारण इसे सोलो टेल बटरफ्लाई भी कहा जाता है। गाइस एपिकल एंगल पे लाल रंग के एक स्पेशल धब्बा ही पाया जाता है जो इनकी विशेष पहचान होती है, जैसे एग्जाम्पल के लिए लेमन बटरफ्लाई। गाइस अगला फैमिली है family Pyralidae. Guys family Pyralidae के अंतर्गत आने वाले जो शलभ होते हैं इनकी विशेष पहचान होती है कि इनका गाइस इनका जो लेबियल पल्प है वो काफ़ी लंबा होने के कारण इनका मुखांग सामने की तरफ चोंच के समान स्ट्रक्चर बनाता है, जिस कारण इन्हें स्नाउट मोथ के नाम से भी जाना जाता है। गाइस इनका इस कुल के जो सदस्य होते हैं उनके नर मादाओं से काफ़ी छोटे होते हैं। जैसे उदाहरण के लिए गन्ने का sugar cane top shoot borer या फिर राइस स्टेम बोरर या वीट स्टेम बोरर इत्यादि। गाइस नेक्स्ट फैमिली, सॉरी, आज के लिए गाइस इतना ही। Thank you.